हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेमेडी। सो मैंने ली है यहाँ पे एक लोहे की कढ़ाई, इसमें ऐड किया है दो चम्मच ब्लैक सीसम सीड्स यानी कि काला तिल। इसके बाद आपको लेना है एक चम्मच मेथी दाना। मेथी दाना हमारे बालों के स्प्लिट एंड्स को ख़त्म करता है, डैंड्रफ को ख़त्म करता है और ग्रोथ को बहुत बढ़ाता है। इसके बाद आपको लेना है यहाँ पे वन टीस्पून के करीब काली मिर्च यानी कि ब्लैक पेपर एंड लास्ट में आपको यहाँ पे ब्लैक क्यूमिन सीड्स ऐड करना है दो चम्मच। ब्लैक क्यूमिन सीड्स मतलब जिसे कि कलौंजी भी कहते हैं, मंगरेल कहते हैं और नाइजेला सटाइवा भी कहते हैं। बहुत सारे नामों से अलग अलग जगहों पे इसे जाना जाता है। प्याज के बीज जो होते हैं ये हमारे बालों को काला करने के साथ साथ बालों के गंजेपन की समस्या को दूर करते हैं, बालों को मजबूत बनाते हैं और ये बालों में एक तरीके से बनने वाले मेलानिन पिगमेंट को बहुत ही ज़्यादा बढ़ाते हैं ताकि हमारे बाल स्कैल्प से मजबूत बने रहें और लंबे समय तक काले रहें। सो आपको यहाँ पे इसे अच्छे से मिक्सी में ग्राइंड कर लेना है और अनदर वही कढ़ाई ले लेनी है या कोई भी अनदर बर्तन आप यहाँ पे ले सकते हैं। अब इसमें आपको ऐड करना है ऑयल। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ mustard oil and sesame seeds यानी कि तिल का तेल, जिसको मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया है, यानी कि अल, अलग अलग मैंने यहाँ पे हंड्रेड हंड्रेड ग्राम दोनों के ले लिए हैं और ये बन के हो गए हैं टू हंड्रेड ग्राम और इसको मैंने ऐड कर दिया है लोहे की कढ़ाई में। इसे थोड़ा सा हम गर्म होने देंगे एंड इसके बाद ये पाउडर्स में मिक्स कर देंगे। पाउडर्स ऑयल में अच्छे से मिक्स होके अपने तत्व छोड़ दें और ऑयल जो है वो पाउडर में मिक्स होकर के उनसे तत्व ले ले। ये हमारा सार होता है जिससे कि ये इसके जो गुण होते हैं वो और ज़्यादा बढ़ के निकलते हैं। इन्हें अच्छे से मिक्स करना है आपको, पाउडर फॉर्म में है सो ईजिली ये मिक्सअप हो जाते हैं और इन्हें आपको धीमी आंच पे कम से कम 20 मिनट तक ऐसे ही पकाना है। आंच को आपको बिल्कुल भी तेज नहीं करना है, एकदम धीमी आंच पे, मीडियम फ्लेम पे आपको इसे पकाना है। इसके बाद आप जो ये ऊपर से बबल्स देख रहे हैं उनको आपको साइड में कर देना है, किनारे या हटा देना है। तो इसको बबल्स को हटा देंगे और यहाँ पे ऑयल हो गया है रेडी, इसे ठंडा कर लेंगे और निकाल लेंगे अनदर किसी भी बोल में।
ठंडा होने के बाद आप इसे किसी भी कांच के जार में निकाल लीजिए। ठंडा हो जाने के बाद मैंने इसे एक कांच के जार में रख दिया है।
तो मैंने यहाँ पे एक सीसी में इसको निकाल दिया है और आप कलर तो देख सकते हैं because हमने इसमें आयरन की कढ़ाई में बनाया और हमने इसमें जितनी चीज़ें इस्तेमाल की उस वजह से इसका कलर चेंज हो गया है।
आप देख सकते हैं ये पूरा ऊपर तक भरा हुआ है। इस ऑयल को आपको सिर्फ और सिर्फ रात में लगाना है, यानी कि नाइट में लगा करके मसाज करनी है, अपने पूरे बालों में अप्लाई करना है इस ऑयल को और उसके बाद सो जाना है।
और इसे आपको लगाना है अपने बालों में। तो आप उतना अमाउंट लेंगे जितने आपके बाल लंबे हों, जितने बालों की लंबाई हो उतना अमाउंट आप लेंगे।
नेक्स्ट मॉर्निंग आपको शैम्पू करना है।
अच्छे से मिक्स करेंगे पहले, उसके बाद निकाल के इसे अच्छे से स्कैल्प पे अपने बालों में लगा करके पहले तो आप स्कैल्प में लगाएँगे, फिर अपने पूरे बालों में एंड उसके बाद आपको कम से कम 10 मिनट तक अपने बालों की अच्छे से मसाज करनी है।
हफ्ते में कम से कम तीन दिन आपको इस ऑयल को ज़रूर अप्लाई करना है फॉर अच्छे बेहतरीन गुड रिजल्ट्स के लिए। किसी खर्चे के आप इस ऑयल को कभी भी अपने घर में बना सकते हैं।
रात में अगर लगा करके सोते हैं, सुबह वॉश करते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे हेयर वॉश करने के दो घंटे पहले लगाएँ।
बहुत ही आसान विधि है इसकी और बनाने के जो इंग्रेडिएंट्स हैं, सामान है, वो भी ईज़िली तौर पे आपको आपकी किचन में ही मिल जाएँगे।
इसे आप हफ्ते में दो बार इस्तेमाल करेंगे, आपके बाल जड़ से बहुत मजबूत होंगे।
ऑलमोस्ट सभी के घरों में ये सारे ही सामान ज़रूर होते हैं। सो आपको इसे अपने पूरे बालों में अच्छे से, और आपको यहाँ पे कॉटन का यूज़ नहीं करना है, आपको इसे अपने फिंगर से ही लगाना है।
आपको खुद पता चलेगा, महसूस होगा कि आपके बाल कितने हेल्दी हो गए हैं और बाल जो असमय सफ़ेद हो रहे हैं बाल वो वहीं रुक जाएँगे और जिनके बाल काले हैं उनके बाल हमेशा आजीवन आगे तक काले ही रहेंगे अगर आप ऑयल का सही तरीके से इस्तेमाल करते हैं।
इसमें जो भी चीज़ें ऐड की गई हैं उसको आपको छान के निकालना नहीं है, आपको इसी ऑयल में इसे रहने देना है। और जब आप ऑयल को अप्लाई करेंगे तो इसे अच्छे से शेक करेंगे।
सो आप इसे बनाइए, इस्तेमाल कीजिए, अपने कमेंट्स, फीडबैक्स शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा।
उसके बाद ऑयल को लेंगे एक अनदर बोल में, जितना ऑयल आपको अपने बालों में अप्लाई करना हो, लगाना हो, उतना लीजिए।
वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए ताकि लोग घर बैठे इन घरेलू नुस्खे का इस्तेमाल कर सके अपने बालों पे।
उसके बाद आप अपने पूरे बालों की अच्छे से मसाज कीजिए। ऑयल को अपने घर में बनाइए, यूज़ कीजिए एंड इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और लोग भी अपने घर में आसान तरीके से हर्बल ऑयल बना सकें और इस्तेमाल कर सकें अपने बालों के लिए, अपने बालों को बहुत ज़्यादा काला, लंबा, घना बना सकें।
और बिल्कुल बाहर से कोई सामान लेना नहीं है, किचन में रखी हुई ऑलमोस्ट सभी के घर में ये सारी चीज़ें होती हैं और घरेलू नुस्खे से वो अपने बालों को लंबे समय तक जड़ों से मजबूत कर सकें और काला बना सकें। तो चलिए फिर से मिलते हैं एक और न्यू हेल्दी ब्यूटी वीडियो के साथ।
करती हूँ आपको आज की वीडियो, आज की रेमेडी पसंद आई होगी।
तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए, have a good day, bye bye.
चलिए फिर से मिलते हैं एक और न्यू वीडियो।